हेलो गाइज आप सुभी का स्वागत एको ने वीडियो में आज है 26 मार्च येस एज दे मैच डे और फीफा वलकॉप कॉलिफाइज एंडिया वसेज अफगानिसान आई ये बात करेंगे प्रिव्यू के अबर में क्या होने चीजिए चेंजिस उसी के साथ मैच डे होते हैं तो उसके पहले प्रेस कंफरेंच होता है और प्रेस कंफरेंच जबBlue विग लिबांद स्वास्य का होता है आपको पता है एक्स्क्शुजज तो अला-अला स्टेटमेन आते है ऐसी स्टेटमेन यहापर दिया है आएसल को ब्लेम कर रहा है उसक आपर और आज का जो कल का दिन ता होली का दिन वो बहुत अच्छा गया क्यों क्योंकि हो जी तो थी साथी साथ इंडिया अंडर 23 वन वन ड्रॉ कर दी है यह आपर मलेशिया अंडर 23 के साथ आईए उसके और बात करेंगे और आपर लास्ट आपिक है आशले वेश्वूड जो अफगारिसां के कोशे उन्हें ने इंडिया फूबाल के ग्रूट के ऊपर कुछ बात की है तो ये पाच्छे तो इसके पर बात करेंगे इस वाली वीडियो में है तो यापर बाई देखो पहले हमें बात कर लें बाकी के चार टोपिक्स को और इंडिया से अफगारिसां का जो प्रिवी है वो आराम से लास्ट में करेंगे तो पहले यापर आ जाते हैं इंडिया अंडर 23 और मलेशिया अंडर 23 कल मैच हुआ था हमारा second friendly अगेंस मलेशिया मिनिट में आपर थोईबा सिंग आफ आवर इंडिया वो स्कोर करते हैं और यह मैच ड्रॉ आजाता है अभी देखो अभी लोग बोलेगी कि बाई ड्रॉई तो किया इसमें क्या इतना खुश अरा अभी यह हमने मैचिस देखो पहला गेम हमने 2-1 से हरा second कि हमने ड्रॉ किय अभी देखो कैसा है कि यह results are very important because आप देखो कि एक विक का हफता एक हफते का कैम था अपने टेनिंग को ज्यादा की नहीं थी प्लियर्स लोग का प्लियर्स लोग की बीच में ज्यादा केमिस्ट्री नहीं थी यस दो दो तिन तिन क्लब के एक साथ प्लियर के थे थे बाग कैसा गिम खेला है इतना अच्छा खेला है कितना गंदा खेला वी डोट नो बट अगर लुकिंग अट रिजल्ट को देखे तो अच्छा तो लगेगा अच्छा नहीं कर पाते तो वहाँ पर भी अच्छा कर पाएगी तो इसलिए यह आपर मेरा एक रिक्वेस्ट है अभी अब यह बार आपने फ्रेंडली कर रहा है कैसे करने के लिए कर रहा है या क्या आपका इंटेंशन था वो मुझे नहीं पता लेकिन अभी क्या है यह स्कॉर्ड है आपके बस ठीक है यह स्कॉर्ड है अभी डूट अगर आप एज क्याटिकरी देख लो उसके सबस्के स्कॉ आप यह बात करेंगे अपने इगोर चीचा और कैसा आया किया देखो प्रेस कंफरेंस में जब भी इगोर चीचा जाते है इसका समझ जाने का कुछ तो एक्स्विस आएगा और कुछ तो बड़ा स्रेटमेंट आएगा अभी बड़ा स्रेटमेंट क्या है आईए मैं आपको खेलो दिमाग से अभी क्या है देखो अभी यह स्टेटमेंट सुनने के बाद फैंस क्या बोलेंगे अभी फैंस को क्या चीचिए फैंस मतलब इसलंब सुनना रहेगा फैंस क्या चारें स्टी मैच अब बाहर निकालो और यह बोल रहे है कि भाई देखो राउंट ट्री के इंडिया को जाए निकल जाओ और इंडिया कीव… अगर में इंडिया को कौलिफैन करता हूं, अपने ओपर क्रेडिट लिया। मैं अगर कौलिफैन नहीं कर रहा तो मैं निकल जाओंगा। देखरो यह आप एक लेवर गेम्स केल रहा है बाट लेट सोब भाई कि आपून कॉलिफा हो जाए बाकि इसका देखा जाएगा अपने को कॉलिफा करना है अपने को हिस्ट्री क्रेट करना है बाकि यह तो है इसका जान दो ठीक है अभी एक और यह है बाई बंदे ने बोला इसल को ब्लेम किया अभी उसने बोला कि भाई अभी स्टेट्मेंट थोड़ा बड़ा है तो आईए मैं आपको बता तो तो बोला है कि भाई दे डूंट हाव टाइम टू वर्क विद प्लेयर्स दे जस्ट ट्रेन और वलो सी खेलते हैं और बस हो गया अभी देखो इस पर अलग व्यूस हो सकते हैं अभी कैसा है कि और इसने यह भी बोला कि बाई प्लेयर्स फिर सफर करते हैं इंडिन टीम है अभी एक रीजन में आपको बूलोगा देखो आईसल का चो लेवल है इंटेंसिटी वह बहुत गंदी है फिर नाचनल टीम माच्शिस का इंटेंसिटी है वह बहुत उपर है इस इसमें कोचीज की कई गलती है इसमें कोचीज की क्या घलती है तो अभी वह तो लीगी ऐसी हो आप किया ही बोलोगे अभी देखो आ यह वल्टयम इसरा को दिया अप एपके टीम में आया इतने अच् और इसका एक चीज समस्तानी है भाई कि रिजल्ट को निकालेगा निया ड्रॉ करक्या आएगा अफगरेशन के साथ और बाते उची-उची करेगा वैसे सड़ाओ भाई ठीक है तो अभी यह होता हो गया अभी एक और यह आपर लास्ट टॉपिक है उसके आप इंडिया से है एक चांस हा कि भाई AIFF यह इसको कोज बना सकती थी इंडिया का लेकिन तभी टेक्निकल कमीटी ने ऐसा बोला कि भाई देखो अपन कॉंस्टेंटरिंग को बनाएंगे और उसके बाद यह मंदा ISL में चला गया तो आई-league में चला अभी इसमें इन्होंने बोला कि अब बहुत एक स्टेज मिलें जहापर आप खेल सकते हैं फूटबल आप रेकनिस हो सकते हो और फूटबल ग्रोव हुआ है लेकिन क्या इतना अच्छा ग्रोव है एस कंपर अधर कंट्रिस नहीं मैं नहीं बुरूंगा की हमने ग्रोग किया है बट क्या वह लेवल तक ग्र ग्रोग कर रहे और अगर ऐसा श्लोव करते रहे तो हमारा कुछ नहीं हुएगा तो यस डेफिनिल्ट ग्रोथ है लेकिन बहुत एक पेस पे रहो ग्रोथ है अधर्वाइस ऑग्री तो यह थोड़ा इसका बात था अग्शम तो इंडिया वर्सिस अफगानिस्तान प्रेवी of FIFA World Cup Qualifiers. अभी देखो, last game में क्या होता? Ashley Wood was smart, उसने क्या किया? उसको पता था. ये साले इंडिया के प्लियर्स क्या करेंगे? विंग से अटक करेंगे, क्रोस अनिशनला करेंगे. तो वो तो उसको उसने कॉंकर करेंगे. ëभी ये game में हमें किया ध्यान रखना है home support बले ही है home support बले ही लेकिन उसकना same plan रेकां वो compact रहीगा cover करने के बहुत कि cross внимat डालने दो crosses को रोको crosses को defend करो crosses को block करो Roc egko में गुर्पे सिंग के साथ रहाँ आपने का है । गुर्पे सिंग वज्पुल को था है, तो मैं कुछ चांस नहीं लेना च्ता, गुर्पे सिंग सांडू, अभी बैक फॉर, बैक फोर क्या देखो मेरे सबसे दो सेंटर प्रक तो पक्के है दो सेंटर बैक अन्वर रेली राहूल बेक है इस पर कुछ चेंज़ ने करूंगा अभी बहुत लोग बोल रहे कि या देखो लेखो लेख में जैई गुपता को खिला तो राइट बैक पे अमय रनावड को खि है ठीक है ये मैच में तीन मैच में हमें से दो विंच चीह है ठीक है तो दो विंच जो सेट आफ प्लियर्स है जो आप से पहले सी खेल रहे है उसके उपर रज़र दो अभी क्या है अभी जो लोग बोल रहे कि जैगुपता अमय रनावड को खिलाना चाहे फुल बैक्स में ठीक है अगर अगर पो उसको खिला देते हैं और अगर उनके वाजे से अगर रिजल अफेक्ट होता है चलो ठीक है आज हम हार चाते है तो दो फिर आप क्या बोलेगे और मैं I can sure I can give you the assurity कि जो लोग बोले ना कि जैए को खिलाना चाहिए उसमें से आदे फैंस वही बोलेंगे कि भाई यह क्या है यह इंको सिवा आया साथ खिलने आता तो तो इसले मेरे में फुल्बैक्स आकाश मिस्टान और हमें रनावाड़ी जाएंगे में अपुया और सूरेश के साथ जाओंगा यह दो मिद्फिल्ट पेरिंग जो जो पीवट है इनों दोनों ने कतार और कुवेट के साथ खेलाता तो मैं इनके साथ ही जाओंगा अभी बात आजिए ब्रेंडन क्यों खेलना चीए इसका में एक्स्पैनेशन भी नहीं दोंगा वह सबको पता है वह खेलेगा और उसको खेलना चीए हो गया यह मिद्फिल का अब आगया जादे फ्रंट ठी चैद्री सर खेलेंगे 158 अपरेंसे से तो ऑबिसी बाइन में है 25, 50, 75, 100, 125 अपरें चांग्ते राइट चांग्ते परिफरर में उसको रूँगा लेट एंसाड पर मैं विक्रम को क्यों रखूंगा क्यों क्यों की देखो कैसा है कि विक्रम पर जामानी का चुछ है वह डिफेंड वगड़ा सब कुछ खरेगा आपके लिए पागलों की तरह भागेगा ठीके करेगा रुणिंग करेगा सब करेगा फॉर्म में है मैं विक्रम को सब करेंगा यह मेरी कुछ प्लेइंग 11 होगी और यार यह गेम में ना देखो कैसा है होग सपोर्ट मिलेगा होग सब को की बात नहीं है यह गेम में I really need to see कि प्लेयर्स के अंदर वो हंगर वो पैशन चाह सब्सक्राइब करेंगे इंडियन फट्बाल को